दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। मैं मदन लाल आज़ाद, संस्थापक संयोजक ठगी पीड़ित जमाकर्ता परिवार और all India bike boat taxi union आपके समक्ष प्रस्तुत हूँ राजधानी दिल्ली से। एक बड़ी खबर आप सबको बताने के लिए और अपनी बात आप सब तक पहुँचाने के लिए। स्वागत है आप सबका आज के इस विशेष एपिसोड में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे आग्रह करूँगा कि जिन साथियों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, इसे शेयर कर दें, लाइक करें और कमेंट भी करें। और दोस्तों, वीडियो पूरा ध्यान से सुन लिया करें, क्योंकि अब बहुत महत्वपूर्ण समय चल रहा है। आप उस मोड़ पर आकर खड़े हो गए हैं जहां अगर जरा सा भी आपने अपने ध्यान को इधर उधर किया तो आप निश्चित रूप से अपने उस अधिकार से वंचित रह जाएंगे जो हमारी संसद ने, हमारी सरकार ने आपको भुगतान की गारंटी के अधिकार कानून अनियमित जमा योजनाएं पाबंदी अधिनियम 2019 के अंतर्गत देते हुए ये कहा है कि सरकार आपकी जमा राशि का किसी भी कंपनी या क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी में आपकी जमा राशि का दो से तीन गुना पैसा 180 दिन में आपको वापस करेगी। और सरकार इस वक्त, हालांकि कई साथी कहते हैं कि साहब चुनाव की चुनाव की वजह से एक्शन मोड में आ गई है सरकार, इसलिए फटाफट घोषणाएं कर रही है ठगी पीड़ितों के धन वापसी की, लेकिन मैं ऐसा नहीं समझता। मैं ये समझता हूँ कि एक लंबा संघर्ष आपने, हमने, सबने मिलकर के अनियमित जमा योजनाएं पाबंदी कानून 2019 के क्रियान्वयन के लिए किया है। और जब कोई संघर्ष होता है, कोई लोग लड़ाई लड़ते हैं, लाभार्थी वर्ग अपने लाभ को, अपने अधिकार को पाने के लिए उठ खड़ा होता है, तो चुनाव हो या न हो, सरकार को उनकी न्यायपूर्ण मांग को मानना ही पड़ता है। तो आपका संघर्ष भी अब काफ़ी बड़ा हो चुका है, पूरे देश भर में आप संगठित हो चुके हैं। दसियों जगहों पर रोजाना कहीं न कहीं आपके कार्यक्रम लगे होते हैं, कार्यक्रम होते हैं, धरने, प्रदर्शन, सत्याग्रह, ज्ञापन, प्रेस कॉन्फ्रेंस इत्यादि इत्यादि कार्यक्रम आपके चलते रहते हैं। और अखबारों के माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से और अन्य सोशल साइट्स के माध्यम से सरकार तक ज्ञापनों के माध्यम से ये सूचनाएं लगातार पहुंच रही हैं कि देश अनियमित जमा योजनाएं पाबंदी कानून 2019 के अंतर्गत अपनी डूब चुकी रकम को वापस पाने के लिए उठ खड़ा हुआ है। तो सरकार का चौकन्ना होना, सरकार का आपके विषय पर ध्यान केंद्रित करना, संवेदनशीलता के साथ आपके भुगतान की मांग को स्वीकार करना आपके संघर्ष का प्रतिफल है। इससे किसी चुनाव का कोई लेना देना मैं नहीं समझता कि कोई चुनाव का लेना देना है। और हमारे लिए तो ये उत्साह की बात है खुशी की बात है, प्रसन्नता की बात है कि जिस काम के लिए हम वर्षों से तड़प रहे थे, लड़ रहे थे, मांग कर रहे थे, कोई ध्यान नहीं दे रहा था, आज उस मांग पर, विषय पर सरकार गंभीर हो गई है। सरकार की तरफ से स्टेटमेंट आ रहे हैं, सरकार आपको भुगतान की गारंटी दे रही है, तो ये निश्चित रूप से हमारे लिए, आपके लिए, सबके लिए खुशी का विषय है। और चूँकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक ऐतिहासिक कार्य किया है, तो उस ऐतिहासिक कार्य के लिए हमारा भी दायित्व तो ये बनता है कि भले ही हम उनकी कितनी भी आलोचना करें, कुछ भी करें, लेकिन जो काम ठगी पीड़ितों के हित में नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने किया है, उसके लिए उनका सार्वजनिक अभिनंदन किया जाए, सार्वजनिक रूप से उनका धन्यवाद और आभार ज्ञापित किया जाए। तो दोस्तों, इसी कड़ी में हमने 29 दिसंबर 2023 को सुबह 10 बजे प्रधानमंत्री के जनसंपर्क कार्यालय उनके चुनाव क्षेत्र वाराणसी, काशी, उत्तर प्रदेश से उनको धन्यवाद ज्ञापित करने का निर्णय लिया है। और हमारे साथ साथ, चूँकि मैं खुद वाराणसी रहूँगा उस दिन, हमारे तमाम पदाधिकारी रहेंगे, वाराणसी के लाखों ठगी पीड़ित प्रधानमंत्री के जनसंपर्क कार्यालय पर उपस्थित होंगे, पूरे उत्तर प्रदेश के साथी होंगे, महाराष्ट्र के होंगे, राजस्थान के होंगे, मध्य प्रदेश के होंगे, छत्तीसगढ़ के होंगे, बिहार के होंगे, उत्तराखंड के होंगे, असम, गुजरात, कर्नाटक, उड़ीसा, हिमाचल, हरियाणा, जम्मू कश्मीर और दिल्ली तक से तमाम साथी 29 दिसंबर 2023 को प्रधानमंत्री का धन्यवाद ज्ञापित करने के लिए वाराणसी पहुँच रहे हैं दोस्तों। तो आप सब भी आइए, आप सब सादर आमंत्रित हैं। क्योंकि वाराणसी से एक संदेश भी देना है कि जब जो प्रधानमंत्री जी का ड्रीम लॉ है बाट्स एक्ट 2019, जिसे उन्होंने बड़े गौरव के साथ संसद में व्याख्यायित किया था और कहा था कि मैं किसी की फूटी कौड़ी भी डूबने नहीं दूंगा, पाई पाई सबकी वापस कराऊंगा बाट्स एक्ट 2019 के तहत, और उन सब लोगों को भी दंडित करूंगा जिन लोगों ने गरीबों का पैसा लूटा है, और इसको टाइम बाउंड एक्ट के रूप में बनाया था। 180 दिन के अंदर अंदर ऐसा वो करेंगे आवेदन मिलने के बाद। पूरे देश में इसको क्रियान्वित किया, तो ये साहसिक काम था उनका, इसके लिए उनको धन्यवाद देंगे, बधाई देंगे, आभार व्यक्त करेंगे और हम सब मिलकर ऐसा करेंगे दोस्तों, ताकि देश में जो बेईमान सिस्टम काम कर रहा है दोस्तों, विधि को समझना बहुत ज़रूरी होता है। हम जिस देश में, भारतवर्ष में रहते हैं, वो इतना महान पावन पवित्र राष्ट्र रहा है।
सारी दुनिया जिसको अपना आदर्श मानती है, गुरु मानती है, बहुत सारी चीज़ों के मामले में। तो हमारा देश का जो लोकतंत्र है उसके चार पार्ट हैं। पहला पार्ट है विधायिका, जहाँ कानून बनते हैं। तो कानून बनाने वाली जो विधायिका है, एम एल एज, एम पीज जो हैं, उनका काम केवल कानून बनाना भर होता है, उस कानून को लागू करना उनका काम नहीं होता। तो जो भी संसद में बैठे हैं उन्होंने कानून बना दिया, आपको भुगतान की गारंटी का अधिकार दे दिया, उनकी ड्यूटी समाप्त हो जाती है। दूसरा नंबर आता है कार्यपालिका का। दोस्तों, कार्यपालिका कहते हैं जैसे मंत्री परिषद और प्रशासन। तो मंत्री परिषद ने भी इस पर अपनी मोहर लगा दी है, उन्होंने भी अपनी ड्यूटी पूरी कर दी है कि पूरे देश में इसको नोटिफाइड कर दिया, हर राज्य ने नोटिफाइड कर दिया है, राज्य सरकार ने। तो अब क्या बचता है? प्रशासन, जिनको सक्षम या सहायक सक्षम अधिकारी के रूप में इस कानून के क्रियान्वयन के लिए नियुक्त किया गया, चाहे वो डिविजनल कमिश्नर हो, डीएम हो, एडीएम हो, एसडीएम हो, तहसीलदार हो या सेक्रेटरी रेवेन्यू या फाइनेंस हो, उन सबकी ड्यूटी बनती थी कि वो आपके भुगतान के लिए विज्ञापन जारी करते अखबारों में, टीवी पर होर्डिंग बोर्डिंग लगवाते, आपके आवेदन आमंत्रित करते, आपसे आवेदन लेकर के आपका भुगतान 180 दिन में आपकी जमा राशि का 2 से 3 गुना करते। लेकिन प्रशासन ने ऐसा नहीं किया, वो ऐसा करने में विफल रहा। उसके बाद क्या बचता है फिर? तीसरा जो अंग होता है वो होता है न्यायपालिका। न्यायपालिका आप देख रहे हैं सुनने को राजी नहीं है, सुनेगी भी कहाँ से, इतनी भीड़ है, केसेस की इतनी भरमार है कोर्ट्स में, चाहे वो निचली अदालतें हों, हाई कोर्ट्स हों या सुप्रीम कोर्ट के, वहाँ गरीबों के मैटर्स पर सालों साल सुनवाई नहीं होती, या कोई गरीब चले भी जाते हैं चंदा वंदा करके तो उनकी पिटिशंस को तुरंत खारिज कर दिया जाता है, एक्सेप्ट ही नहीं किया जा सकता, किया जाता। और इस चीज़ का लाभ कुछ ठग भी उठा लेते हैं, ठग किस्म के लोग, और वो न्यायपालिका के नाम पर आपसे डरे हुए लोगों से चंदा वसूली भी कर लेते हैं, और जो चंदा वो न्यायपालिका के नाम पर वसूल करते हैं उसका बड़ी मुश्किल से 2 या 3 फीसदी वो वकील इत्यादि की फीस पर खर्च करके बाकी का पैसा हड़प जाते हैं। ऐसा होता है, ये आपने देखा होगा। अभी जो ये टपका गैंग बना था, हमारे संगठन से ही टूट कर कुछ लोग चले गए। टूट करके नहीं ये कहेंगे कि वो अपने निहित स्वार्थों की पूर्ति के लिए उन्हें हमने रसीदें छापकर चंदा काटने से मना कर दिया, तो उन्हें लगा कि कमाई का धंधा ही बंद हो गया, नेटवर्किंग ये करने नहीं देते, रसीदें ये काटने नहीं देंगे, चंदा नहीं आएगा तो हम संगठन में रह के क्या करेंगे।
क्या खाएँगे, कैसे अपनी अय्यासी मौज मस्ती पूरी करेंगे। तो उन्होंने हमारे ऊपर ही भिन्न भिन्न तरीकों के घृणित आरोप लगाते हुए संगठन से अलग होकर एक टपका नाम का संगठन बनाया और उससे डरे हुए एजेंट साथियों का शोषण करते हुए उनको और डराया और उन्हें सुरक्षा की गारंटी देते हुए कि हम हाई कोर्ट चले जाएँगे, एजेंट सुरक्षा दिलवाएँगे, एजेंटों पर बहुत जुल्म हो रहा है, अन्याय हो रहा है। उनसे जी भर के लाखों रुपए का चंदा वसूला और उसमें से दस बीस पचास हजार रुपये खर्च करके किसी वकील को दे करके एक रिट पीआईएल जिसको वो कहते हैं वो फाइल कर दी इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच में और वो खारिज हो गई। कल उस पर कोई हेयरिंग नहीं तय हुई है अब कि आगे कोई सुनवाई होनी भी है या नहीं होनी है। तो ऐसा चालाक किस्म के, धूर्त किस्म के लोग कर, करते हैं और वो कहते यूँ हैं कि साहब हम घाटे में रह गए, सत्तर हज़ार खर्च हो गया या सात लाख खर्च हो गया और आया इतना ही था। लेकिन दोस्तों ये सच्चाई नहीं होती है। सच्चाई ये होती है कि ऐसे घृणित जीव, शब्द चोर, स्वार्थी लोग आप लोगों की भय का दोहन करते हैं, डरे हुए लोगों को डराते हैं और वो अपना धंधा पूरा करके आपके हाथ में फिर से झुंझुना थमा देते हैं। मैं ऐसे लोगों से सख्त नफरत इसलिए नहीं करता कि उन्होंने संग, अलग संगठन बना लिया है। बनाइए, बहुत अच्छी बात है, लोकतंत्र हमें इसकी इजाज़त देता है कि कोई भी दो व्यक्ति मिलकर कोई भी संगठन बना सकते हैं। ये लोकतंत्र की परिभाषा है, बनाने भी चाहिए। लेकिन संगठन बनाने के पीछे दोस्तों लक्ष्य ये नहीं होना चाहिए कि वो जनता का शोषण करें, पीड़ित शोषित वर्ग का शोषण करें, उनसे धन वसूली करें, उस धन से अपनी अय्यासियों को पूर्ण करें, लोगों को गुमराह करें। और जो एक आंदोलन चल रहा होता है जन कल्याण के लिए, उसमें बाधा बने, उसको बाधित करें, झूठे सच्चे आरोप लगाकर उस पर। तो मुझे ये जो इतनी नफरत है ऐसे लोगों से, टपका जैसा गैंग बना लेने वालों से, या वो न्याय मोर्चा या वो ठगनी कौन सी है, कौन सी फाउंडेशन चलाती है, वो वो इसलिए है केवल अगर इनका उद्देश्य पवित्र होता, ये आपकी भुगतान की लड़ाई लड़ने के लिए कोई संगठन बनाते और ईमानदारी के साथ जो एक मार्ग चल रहा था बट्स एक्ट का, कि बट्स एक्ट के तहत सबके भुगतान की गारंटी सरकार ने ली है, उसके लिए भुगतान पटलों की स्थापना हो चुकी है, एजेंट्स को बट्स एक्ट में प्रोटेक्शन दिया गया है, सुरक्षा दी गई है कि अगर किसी एजेंट ने किसी व्यक्ति का कोई पैसा लेकर कंपनी या क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी में जमा कर दिया है तो वो एजेंट कदापि दोषी नहीं है, उसके खिलाफ कोई भी पुलिस या कोर्ट कोई कार्रवाई नहीं कर सकती। लेकिन इन लोगों की मंशा दोस्तों आपका भुगतान कराना नहीं थी, इन लोगों की मंशा अपनी जेबें भरना थी, आपको मूर्ख बनाना थी, उस आंदोलन को कमजोर करना थी जो आपके भुगतान के लिए राष्ट्रव्यापी रूप ले चुका है या ले चुका था। खैर परमात्मा सब पर नजर रखते हैं, उन्होंने इनकी कारगुजारियों पर भी नजर रखी, हमारी पर भी रखी और हमें आशीर्वाद दिया और इनका तिरस्कार किया।
तो आज भी समय है, कुछ बिगड़ा नहीं है। मैं सबसे कहता हूँ, चाहे आप सहारा समूह के हों, साईं प्रसाद के हों, साईं प्रकाश के हों, समृद्धा के हों, आदर्श के हों, संजीवनी के हों, नवजीवन के हों, bike boat, hello taxi, top ride, rose valley, Togo, GCA, Pincon इत्यादि इत्यादि, जितनी भी ये ठग कंपनी या ठग क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी हैं, आप उसके किसी के भी पीड़ित हैं या एजेंट हैं, तो आप अभी समय गुजरा नहीं है, समय है, आप वापस आइए, मिशन भुगतान 2023 से जुड़िए और जो एक मार्ग, एक हथियार हमारी पार्लियामेंट ने सर्वसम्मति से आपको व्हाट्सएप 2019 के रूप में दिया है, उस पर चलिए। थोड़े दिन की लड़ाई रह गई है, ज़्यादा नहीं है। अब तो कानून पूरे देश भर में इंप्लीमेंट हो चुका है। प्रधानमंत्री का हम धन्यवाद ज्ञापित करने जा रहे हैं उनतीस दिसंबर को। निश्चित रूप से उन तमाम प्रशासनिक अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई होगी जिन्होंने इस कानून को इम्प्लीमेंट नहीं किया है, क्योंकि वो भी लोकतंत्र का महत्वपूर्ण भाग हैं और कानून ये कहता है कि ऐसे अधिकारियों को दंडित किया जाए जो किसी कानून की अवमानना करें, उल्लंघन करें, उस कानून को अप्लाई ना करें, लागू ना करें। तो ये होगा दोस्तों, इसमें कोई संदेह मत करना। समय है अभी आप सबके पास, वापस आ सकते हैं, लेकिन अपनी गंदी दूषित मानसिकता को त्याग कर कुछ दिन अगर आप ये नीच धंधा नहीं करोगे, घृणित काम नहीं करोगे लोगों को बेवकूफ़ बनाने का, तो आपका परिवार या आप भूखे नहीं मर जाएंगे। निश्चित रूप से परमात्मा ने आपको पैदा किया है तो वो आपके पेट का और रहने सहने के गुजारे का भी व्यवस्था खुद कर देंगे, बशर्ते आप परमात्मा के आश्रित हों। और आपके मन में ही पाप है, अपराध भरा हुआ है, दूषित मानसिकता है, दूसरों के धन पर आप अय्याशी करना चाहते हैं, हरामखोरी करना चाहते हैं, तो वो आपकी नियत है और नियति उसी के अनुसार आपको दंडित करेगी दोस्तों। तो कुछ दिन के लिए जो नेटवर्किंग छोड़ सकें, जो अपने अहंकार को त्याग सकें, वो साथी आ सकते हैं, क्योंकि ये घृणित काम हमारे संगठन में रहते हुए आप नहीं कर सकते दोस्तों। एक वो इसी टपका गैंग में एक थे हमारे महात्मा, निरंकारी महात्मा हैं, राम लखन पाल साहब, बहुत अच्छे व्यक्ति थे, पता नहीं कैसे वो टोगो में लोगों को ठगवाया, अब गिव एंड टेक नाम की कंपनी में ठगवा रहे हैं, लुटवा रहे हैं। मेरे एक अध्यक्ष बता रहे थे, जिला अध्यक्ष के साथ तीन हज़ार रुपये मुझसे जबरन ले गए और मैंने इसलिए दे दिए कि चलो संगठन के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं। ऐसे पता नहीं कितनों से लिए होंगे, लेकिन मैंने उन्हें मना कर दिया कि मैं कोई प्लान नहीं लूँगा, आप तीन हज़ार रुपये चाहिए आप ले जाओ, मैं कोई आईडी नहीं लूँगा, कोई ये नहीं लूँगा। और वो ले आए। एक और जिला अध्यक्ष मिले मुझे, वो कह रहे साहब ये जो टपका गैंग का संस्थापक है रमेश सिंह, वो मुझसे मोबाइल ले गया नया खरीदवा करके।
और उल्टा जब अलग हुआ तो आपके स्क्रीनशॉट मांग रहा था कि तूने उनको कितना पैसा भेज, भेजा है वो दे। मैंने उसको कहा कि भैया मैं तेरे भेज देता हूँ, तुझे भी तो दसियों बार दिया है मैंने, तूने लिया है, तुझे मोबाइल खरीद के दिया था। तो ऐसा कितने लोगों के साथ इन लोगों ने किया होगा, मैं उसकी गणना में नहीं जाना चाहता। मैं तो चूंकि इनको जानता था कि इनकी नीयत खराब हो गई है, इनकी बुद्धि भ्रष्ट हो गई है, ये संगठन को अपनी निजी आय का साधन बना लेना चाहते हैं, इसलिए तरह तरह के आरोप लेकर के लगा करके संगठन से बाहर जा रहे हैं। तो मैंने उससे पहले खुद ही इन सबको बाहर का रास्ता दिखा दिया ताकि संगठन को कमज़ोर ना कर सकें, बदनाम ना कर सकें। और हम तो पूरी समर्पण, सिद्धांत और ईमानदारी के साथ केवल और केवल भुगतान के लिए समर्पित हैं कि भुगतान के अलावा कुछ नहीं चाहिए। जो कुछ भी खोना पड़ेगा खो देंगे, त्यागना पड़ेगा त्याग देंगे, लेकिन भुगतान से पूर्व मौन नहीं रहेंगे, कोई इधर उधर की बात नहीं करेंगे, केवल भुगतान पर केंद्रित रहेंगे और पहले भुगतान कराएंगे, उसके बाद अपने पावन पवित्र देश को, हिंदुस्तान को ठगमुक्त बेईमान रहित राष्ट्र राज्य के रूप में स्थापित करेंगे। हमारे संकल्प की पूर्ति के लिए स्वयं नारायण ने, परमात्मा ने हमको आशीर्वाद दिया, जगह जगह सफलता दिलाई और आज हम उस स्थान पर जाकर ले जाकर के खड़े कर दिए ईश्वर ने। हमारे संघर्ष की बदौलत, हमारे समर्पण और ईमानदारी की बदौलत के ये जो कुकुरमुत्ते की तरह संगठन पैदा हुए हमारे मिशन भुगतान को रोकने के लिए, देश के निवेशकों को और एजेंट साथियों को गुमराह करने के लिए, वो लगभग लगभग मृत प्राय हो चुके हैं, खत्म हो चुके हैं। हमसे पुराने भी थे बहुत सारे, वो भी खत्म हो चुके हैं। तो ये एक बड़ी उपलब्धि हमारी रही और देश के करोड़ों नागरिकों को, ठगी पीड़ितों को हमने ये भरोसा दिलाया, उनके अंदर आत्मविश्वास पैदा किया, उन्हें भयमुक्त किया कि अब उनका एक पैसा भी कोई हड़प नहीं पाएगा, सबको उनका भुगतान करना होगा। और आज होने लगा सब कुछ। तो इसी को ईश्वरीय विधि कहते हैं, इसी को विधान कहते हैं दोस्तों। तो मैं बता रहा था कि लोकतंत्र का चौथा स्तंभ और भी है, जिसे लोग आमतौर पर मीडिया कह देते हैं, लेकिन वो मीडिया नहीं होता। मीडिया तो एक व्यापार है, मीडिया तो बिकाऊ सिस्टम होता है, वो लोकतंत्र का चौथा स्तंभ नहीं होता। लोग गलत व्याख्यायित करते हैं कि सब मीडिया लोकतंत्र का चौथा स्तंभ होता है। लोकतंत्र का चौथा स्तंभ सामाजिक संगठन होते हैं, जो समाज के वैभव के लिए, कल्याण के लिए, उसकी एकजुटता के लिए, उसकी सफाई के लिए काम करते हैं, वो लोकतंत्र का वास्तविक चौथा खंभा होते हैं। अगर किसी लोकतंत्र में सामाजिक संगठन ना रहें तो वो लोकतंत्र लंगड़ा लूला हो जाता है। इसी तरह का सामाजिक संगठन, जैसे हमने ठगी पीड़ित जमाकर्ता परिवार बनाया, all India bike boat taxi बनाई, अखिल भारतीय मजदूर समाज बनाया, माफिया उन्मूलन समिति बनाई, और भी बहुत सारे लोग बनाते हैं पवित्र उद्देश्यों के लिए, समाज के आनंद के लिए, सुख के लिए, उसके अधिकारों की रक्षा के लिए। वो बनते रहने चाहिए, तमाम लोगों को बनाने चाहिए दोस्तों, चूँकि ये लोकतंत्र की मजबूती का चौथा स्तंभ होते हैं। अगर ये नहीं रहेंगे तो लोकतंत्र तिपाया रह जाएगा और तीन पैरों पर तो केवल रिक्शा ही चल पाता है, वो रिक्शा चलाने वाला ही जानता होगा कि कितना उसको साधना पड़ता है उसे। तो जिन भी साथियों ने ये इस तरह के फर्जी संगठन बनाए लोगों को भ्रमित करने के लिए, उनसे मैं आप सबको आगाह करता हूँ कि आप सब दूर रहें, ऐसे संगठनों से उनको ताकत ना दें, क्योंकि आप इनको ताकत नहीं दोगे तो इनकी कोई सामर्थ्य नहीं कि ये उस आंदोलन को चुनौती दे सकें या विफल करने का कोई षड्यंत्र रच सकें, जो आंदोलन वास्तव में आपके भुगतान की लड़ाई के लिए ठगी पीड़ित जमाकर्ता परिवार द्वारा चलाया जा रहा है। चूँकि दोस्तों ये बाधा बने हैं आपके भुगतान में। अगर लोगों ने ये सहारा की टोपी नहीं पहनी होती, अलग आंदोलन नहीं चलाया होता, ये टपका गैंग नहीं बना होता, वो ठगनी ने सुप्रीम कोर्ट के नाम पर, और एक और है वो कोई क्या नाम है, कौन सा कुशवाहा है, उसने सुप्रीम कोर्ट के नाम पर लोगों को गुमराह नहीं किया होता, तो निश्चित रूप से आप सबका भी भुगतान अब तक होना आरंभ हो गया होता, आपको भी एक सुरक्षा मिल चुकी होती। जिस तरह से ठगी पीड़ित जमाकर्ता परिवार की बाट्स एक्ट का उपयोग करने वाले देश के करोड़ों लोगों को सुरक्षा भी मिल चुकी है, उनका स्वाभिमान भी वापस आ गया है, वो भयमुक्त भी हो गए हैं और बहुत सारे स्थानों पर उनका भुगतान भी हो रहा है। और जहां नहीं हो रहा वहां 29 दिसंबर 2023 को हम सबका भुगतान सुनिश्चित करा देंगे। दोस्तों मेरी फेसबुक आईडी मदन लाल आज़ाद पर ज्ञापन लगा हुआ है जो 29 दिसंबर को हम प्रधानमंत्री जी को उनके चुनाव क्षेत्र वाराणसी में देने जा रहे हैं। आप सब भी उसी ज्ञापन को उसमें से वाराणसी शब्द हटाकर, जहां जहां वाराणसी शब्द है वैसे मैंने हटा दिया है, एडिट करके डाल दिया है, व्हाट्सएप ग्रुप से आप ले सकते हो। उसी ज्ञापन को हमारे तमाम पदाधिकारियों को अपने अपने क्षेत्रों में देना है और 29 को ही देना है, उपवास सत्याग्रह के माध्यम से देना है उस दिन। क्योंकि आपका मन भी पवित्र होना चाहिए, सबका पवित्र मन होगा तो आप भयमुक्त रहेंगे और भयमुक्त रहेंगे तो खुलकर न्याय की मांग कर सकेंगे, और जो खुल के पवित्रता के साथ न्याय की मांग करते हैं उनकी मांग की अनसुनी तो नारायण भी नहीं कर पाते, किसी प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री की तो सामर्थ्य ही क्या है। तो आप सब पवित्र मन से उस दिन उपवास रखते हुए अपने एसडीएम या कलेक्टर या तहसीलदार या सेक्रेटरी या एमएलए या एमपी या थाना अधिकारी को वो ज्ञापन देंगे ताकि एक संदेश जाए, प्रधानमंत्री को पता चले कि जब पूरा देश अब भुगतान के अधिकार को मांग रहा है, उसके लिए जाग उठा है तो इन्हें दे दिया जाए और उन दोषी अधिकारियों को दंडित करना आरंभ किया जाए जो पाँच साल से बट्स एक्ट की फाइलों को दबाकर बैठे हैं, आपका भुगतान नहीं कर रहे। चूँकि दोस्तों, प्रधानमंत्री कुछ मामलों में बड़े गजब किस्म के व्यक्ति हैं। मैं हालाँकि उनका आलोचक हूँ, उनकी बहुत सारी चीज़ों से मेरी असहमति है, लेकिन इस मामले में मैं मानता हूँ कि प्रधानमंत्री गजब की शख्सियत हैं कि वो उन लोगों को भी दंडित कर देते हैं जो बिल्कुल उनके खासम खास होते हैं। जेकेबी का अनूप चौधरी प्रधानमंत्री का खासम खास था, लेकिन उसको जेल भिजवा दिया उन्होंने। निहारिका सिंह अनी बुलियन वाली आईएफएस ऑफिसर प्रधानमंत्री की बगल में बैठती थी। कई लोग तो पता नहीं क्या क्या उसके बारे में कहते थे प्रधानमंत्री को लेकर के, लेकिन उसके यहाँ भी ईडी की छापामारी करवा के ढाई सौ करोड़ की संपत्ति जब्त करवा ली और निश्चित रूप से निहारिका सिंह भी जल्दी ही जेल जाएगी। ऐसे कई प्रकरण मैंने देखे हैं जिनमें प्रधानमंत्री ने ये लिहाज नहीं किया कि कोई उनका कितना नज़दीक है, जब वो फंसा है कानून के शिकंजे में, उसके खिलाफ एविडेंस आए हैं, तो ये प्रधानमंत्री उनके खिलाफ एक्शन ले लेता है या एजेंसीज को स्वतंत्रता दे देता है। तो ये एक अच्छा गुण है। मैं चाहूँगा कि इसी गुण का प्रदर्शन करते हुए प्रधानमंत्री देश के उन तमाम बेईमान बट्स एक्ट अथॉरिटीज़ के खिलाफ भी एक्शन लें जिन्होंने प्रधानमंत्री के भुगतान की गारंटी के अधिकार कानून की अनुपालना नहीं की है, देश के करोड़ों लोगों को पीड़ा पहुंचाई है, उनके धन को हड़पवाने में ठगों की मदद की है। तो आइए तमाम साथी, मैं आप सबका स्वागत करता हूं। उनतीस दिसंबर को वाराणसी आइए और जो नहीं आ सकते हैं वो अपने अपने क्षेत्रों में उपवास सत्याग्रह के माध्यम से प्रधानमंत्री को ज्ञापन भिजवाएंगे। ज्ञापन की प्रति मैंने अपनी जो हमारी वेबसाइट है तपजप डॉट इन उस पर लगा दी है, वहाँ से ले सकते हैं, उस पर भी विजिट कर लिया करें साथी तमाम, और हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब कर लिया करें ज़रूर तेज़ी के साथ, और जो भी सहयोग हुआ करे वो सहयोग भी करते रहें दोस्तों, चूँकि अब लड़ाई बहुत ज़्यादा नहीं रही है, भुगतान आपका आरंभ हो चुका है, धन्यवाद ज्ञापित होने जा रहा है, बेईमान अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई होने जा रही है, और इसके बाद केवल इतना भर काम आपका रह जाएगा कि आपको अपने अपने क्षेत्र के सक्षम और सहायक सक्षम अधिकारियों की निगरानी करनी है। कहीं वो आवेदन लेने के बाद उस पर कुंडली मारकर ना बैठ जाएं, लोगों का भुगतान ना रोक लें। आपकी ड्यूटी अब इतनी भरसी रह गई है कि जो भी व्यक्ति आवेदन करे आप उसके आवेदन पर 180 दिन में उसकी जमा राशि का दो से तीन गुना भुगतान सक्षम और सहायक सक्षम अधिकारियों से मिलकर कराएँगे, उसकी पूरी निगरानी रखेंगे, तमाम एविडेंस अपनी फ़ाइल में रखेंगे। जो भी हमारे चाहे कोई प्रदेश अध्यक्ष हों, महासचिव हों, जिला अध्यक्ष हों, मंडल अध्यक्ष हों, तहसील अध्यक्ष हों, या जो भी हमारे पदाधिकारी और कार्यकर्ता साथी हैं, सब मिलकर पूरी जागरूकता के साथ इस काम को करेंगे। आपको प्रशिक्षण देने के लिए कि कैसे कैसे आपको अपना तर्क, अपना पक्ष प्रस्तुत करना है, किस तरह से आपको अपने क्षेत्र के ठगी पीड़ितों का भुगतान करवाना है, उसके लिए भुगतान सेमिनारों का आयोजन हम कर ही रहे हैं और सोशल मीडिया के माध्यम से तमाम चीज़ें मैं बताता ही रहता हूँ। सब जगह आने की भी ज़रूरत नहीं है और ये संभव भी नहीं है कि सब जगह हम आ सकें। फेसबुक, व्हाट्सएप ग्रुप हैं हमारे, ट्विटर है, टेलीग्राम है, इंस्टा है, अब तो तमाम सोशल साइट्स पर हम मौजूद हैं। अपनी वेबसाइट भी है हमारी। अब तो कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ हम मौजूद ही ना हो सब, कि वहाँ तो हैं ही नहीं, अब तो सारी जगह हैं। तो सारी जगहों से मिलकर के जब आप सब भी हल्ला बोलेंगे जन जागरण अभियान का, जागरूकता का, तो निश्चित रूप से देश का विकास होगा, ठगी पीड़ितों का भुगतान होगा, सबका कल्याण होगा। तो मिलते हैं कल नए एपिसोड में साथियों। तैयारी कीजिए वाराणसी की प्रधानमंत्री को धन्यवाद ज्ञापित करने की और बेईमान सिस्टम को दुत्कारने की। जय हिंद, जय भारत।